हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने Parwal ki Mithai बनाने जा रही हूँ, स्वीट डिश। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि हम किस तरह से बनाते हैं। इसके लिए मैंने आधा किलो परमल लिए हैं। परमल को मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। दो कप चीनी और ये मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट लिए हैं, काजू, बादाम और पिस्ता। इनको मैंने बिल्कुल बारीक कट कर लिया है। दो इलायची का चूरा लिया है पीस कर, और ये मैंने 250 ग्राम मावा लिया है होममेड, और थोड़ा सा पानी लिया है एक कप। सबसे पहले हमें इन परमलों को छीलना है अच्छे से। सभी परमल को छील लेंगे और छीलने के बाद इसके अंदर का गूदा सारा निकाल देंगे और इस तरह से कट लगाएँगे कि जिससे कि ये दो हिस्सों में ना कट हो, सिर्फ बीच में से बीज निकालने के लिए ही कट करेंगे, क्योंकि हमें इसमें स्टफिंग भरनी है। सभी परमल को इसी तरह से छील लेंगे। एक मैं कट करके दिखा रही हूँ। इसके बीज का गूदा निकाल देंगे, बहुत आसानी से निकल जाता है। सभी का इसी तरह से करना है, छील कर अंदर का गूदा निकालना है। इसी तरह से बाकी के परमल भी कर लेंगे। अब ये मैंने सभी परमलों को छीलकर बीज से कट लगाकर सभी बीज निकाल दिए हैं। अब हम इन्हें उबालेंगे। गर्म पानी लेंगे। मैंने ये गर्म पानी उबलने के लिए रख दिया है। और जब इसमें उबाल आ जाएगा तब हम इसमें सभी परमल डालेंगे और दो मिनट के लिए ढककर इन्हें हम पकाएँगे। ज़्यादा नहीं पकाएँगे, सिर्फ दो मिनट के लिए पकाएँगे। अगर आपको इनका कलर ग्रीन रखना है तो आप इसमें एक पिंच ग्रीन कलर डाल सकती हैं, लेकिन मैं कलर का यूज़ नहीं करूँगी, ऐसे ही बनाऊँगी। अब मैंने इसको ढक दिया है दो मिनट के लिए। दो मिनट बाद फिर से चेक करेंगे। दो मिनट हो गए हैं। अब हम इन्हें किसी चलनी में निकाल लेंगे और इसका पानी जो निकलेगा उसे हम फेंक देंगे। अब मैं इन सबको एक चलनी में निकाल लूँगी जिससे कि सारा पानी निकल जाए और जो बचा हुआ पानी है उसको हम फेंक देंगे, अलग हटा देंगे।
अब ये मैंने सभी परमल बाहर निकाल लिए हैं। अब हम चाशनी बनाएँगे। ये मैंने दो कप चीनी ली है, इसमें मैं एक गिलास पानी डालूँगी। जितनी चीनी ली है उससे हाफ पानी डालेंगे और इसकी हमें एक तार की चाशनी बनानी है। जब हाथ में चिपकने लगेगा तब हम इसमें उबले हुए परवल डाल देंगे। और इलायची का पाउडर भी डाल देंगे इसमें। आप चाहें तो केसर भी डाल सकते हैं। अब चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और थोड़ी गाढ़ी भी हो गई है, हाथ में चिपकने लगी है। अब हम इसमें परमल डाल देंगे। और तीन से चार मिनट तक अब हम चाशनी में उबालेंगे, जब तक कि इनका कलर चेंज नहीं हो जाए और अच्छे से चाशनी थोड़ी और गाढ़ी ना हो जाए, एक तार के जितनी। अब ये मैंने सभी परमल डाल दिए हैं, इसे मैं पकने दूंगी। अब इसमें उबाल आने लगा है अच्छे से, थोड़ा सा और पकाएंगे। जब तक इनका कलर चेंज ना हो तब तक हमें इन्हें पकाना है और गलने तक। अब चार मिनट हो गई हैं और इनका कलर भी चेंज हो गया है बहुत अच्छे से। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको इसी तरह से रहने देंगे इसमें ठंडा होने तक। जब तक हमारे परमल ठंडे होते हैं तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेंगे। ये होममेड मावा है, पहले से ही अच्छे से भुना हुआ है, लेकिन थोड़ा सा और भून लेंगे दो तीन मिनट। और इसमें मैं दो चम्मच चीनी का पाउडर डालूंगी। दो चम्मच ही डालूंगी, ज़्यादा नहीं डालूंगी क्योंकि वो परमल चाशनी में है, उसका भी मीठा होगा। और इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देंगे, थोड़े से हम ऊपर डेकोरेट करने के लिए रहने देंगे, बाकी के इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे दो तीन मिनट तक। अब ये कढ़ाई में से छुटने लगा है और अच्छे से भुन भी गया है।
एक मिनट और भून लेंगे। अब गैस बंद कर देंगे और इसे हम अलग निकाल लेंगे। अब ये हमारी स्टफिंग भी बनकर तैयार हो गई है। गैस मैंने बंद कर दी है और ये परमल भी ठंडे हो गए हैं। अब हम इन्हें अलग एक प्लेट में या बाउल में निकाल लेंगे और इसमें स्टफिंग भरेंगे। अब ये सभी परमल मैंने चाशनी से बाहर कर लिए हैं। अब हम इसमें स्टफिंग करेंगे। जो हमने स्टफिंग तैयार की थी, उसे हम अच्छे से इसमें भरेंगे। सभी में इसी तरह से भरनी है और ऊपर से कटे हुए ड्राई फ्रूट लगा देंगे। बाकी के में भी इसी तरह से स्टफिंग करेंगे। सभी में इसी तरह से स्टफिंग करनी है। ऊपर से इस पे भी ड्राई फ्रूट लगा देंगे। अब ये हमने सभी में स्टफिंग कर ली है। अब ये हमारे परमल बनकर तैयार हो गए हैं और बची हुई चाशनी की हम कोई और रेसिपी भी बना सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you.